अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my YouTube channel Seekhna Seekho with Me. आज से हम एक नए वीडियो सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं। इस वीडियो सीरीज़ में हम Basic Laptop Course सिखाएंगे और ये हमारे पास वीडियो सीरीज़ सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए होगी जो laptop के बारे में कुछ भी नहीं जानते। तो चलें स्टार्ट करते हैं। जी तो गाइस, laptop के बेसिकली दो पार्ट्स होते हैं, एक को बोलते हैं हार्डवेयर और दूसरे को बोलते हैं सॉफ्टवेयर। जैसा कि आप फिज़िकली मेरे पास देख रहे हैं कि ये एक laptop पड़ा हुआ है, तो दिस इज़ कॉल्ड हार्डवेयर। और सॉफ्टवेयर क्या है? जो इसके अंदर मौजूद प्रोग्राम्स को रन करवाने के लिए जो एप्लीकेशंस हमें चाहिए, दीज आर कॉल्ड सॉफ्टवेयर। तो गाइस, आज के इस वीडियो tutorial में हम कंप्लीट आपको इंट्रोडक्शन देंगे हार्डवेयर के बारे में। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये laptop, laptop का सबसे पहले ये कंपोनेंट जिसको हम बोलते हैं स्क्रीन हमें नज़र आ रहा है। इस पर हमें तमाम के तमाम जो ऑपरेशंस कर रहा है laptop उसका डिस्प्ले नज़र आएगा। तो गाइस, ये हमारे पास कीपैड लगा हुआ है, इसको कीबोर्ड भी बोलते हैं। और इसके बाद ये वाला जो पार्ट है, this is called mouse pad. और गाइस, तमाम लैपटॉप्स जो हैं उनके अंदर या तो राइट टॉप पे या लेफ़्ट टॉप पे पावर ऑन या ऑफ का बटन होता है। तो ये हमारे पास जो बटन बना हुआ है इस टाइम राइट टॉप पे, this is called power button. Guys, अब आपको मैं laptop पे मज़ीद कुछ जो पार्ट्स बने हुए हैं उनके बारे में बताता हूँ। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो पहले नंबर पे मेरे पास एक लैन केबल बनी हुई है पोर्ट, और इसको हम इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं। ये हमारे पास डीवीडी रोम है। उसके अलावा this is a one USB port, हम यहाँ पर यूएसबी लगा सकते हैं और अपना डाटा कॉपी, कट और पेस्ट कर सकते हैं, डाटा शेयर भी कर सकते हैं। गाइस, उसके अलावा अगर हम एडिशनल माउस या एडिशनल कीबोर्ड यूज़ करना चाहते हैं तो भी हम यूएसबी पोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गाइस, ये मेरे पास हैंड्स फ्री लगाने के लिए है, लिसनिंग के लिए है। This port is for speaking, mic है और ये ड्यूअल चैनल है, इससे दोनों काम होंगे। आ जाएं इसका दूसरा हिस्सा देखते हैं। तो गाइस, जैसा कि आप ये सर्कल आप देख सकते हैं, ये हमारे पास पावर के लिए है। Laptop, यहाँ पर हम laptop का चार्जर लगाएंगे। उसके अलावा ये जो आपको ब्लू कलर में एक पोर्ट नज़र आ रही है, this is called VGA cable. ये डिस्प्ले के लिए होती है। अगर आप प्रोजेक्टर इसके साथ लगाएं या एडिशनल मॉनिटर या कोई एलसीडी इसके साथ अटैच करें तो आपको वीजीए केबल लगानी पड़ेगी। गाइस, ये फिर एक लैन पोर्ट है, लैन पोर्ट इंटरनेट के लिए कनेक्ट होती है। और ये हमारे पास साटा पोर्ट है, उसके साथ एचडीएमआई पोर्ट है। अगर आप प्रोजेक्टर वगैरह लगाते हैं, दो एडिशनल यूएसबी पोर्ट्स हैं। और ये अगर आप मेमोरी कार्ड यूज़ करना चाहते हैं तो ये तमाम पोर्ट्स एक Basic Laptop के अंदर मौजूद होती हैं।
जी तो गाइस, computer के हार्डवेयर में कुछ ज़रूरी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले हम उन चीज़ों के बारे में देख लेते हैं। तो जैसा कि मैं ये अपना laptop ओपन कर रहा हूँ, तो पहला जो कंपोनेंट मेरे पास आ रहा है वो ये है, इसको बोलते हैं RAM, random access memory. Guys, market में ये तीन तरह से आती है, D D R two, D D R three and D D R four. Difference इनमें सिर्फ परफॉर्मेंस का है। D D R two low end PCs के लिए है, डी डी आर थ्री एवरेज और डी डी आर फोर जो है वो फास्टेस्ट जो पीसी हैं हमारे पास या लैपटॉप्स उनके लिए है। जैसा कि अगर मैं इसकी डिस्क्रिप्शन आपको दिखाऊं तो ये इस टाइम लिखा हुआ है डी डी आर थ्री और ये टू जी बी की रैम है। रैम बहुत ज़रूरी कंपोनेंट है किसी भी computer के हार्डवेयर का। तो गाइस, एक कंपोनेंट तो हमारे पास ये हो गया। दूसरा कंपोनेंट है हमारे पास स्टोरेज के लिए। जब भी हम computer की बात करते हैं या laptop की बात करते हैं तो हमें उसमें अपना डाटा स्टोर करना पड़ता है। तो डाटा को परमानेंटली स्टोर करने के लिए जो हार्डवेयर कंपोनेंट यूज़ किया जाता है, this is called hard disk. तो मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ। ये मेरे पास एक हार्ड ड्राइव है, आप देख सकते हैं ऊपर लिखा हुआ है तोशिबा और ये थ्री ट्वेंटी जी बी की हार्ड डिस्क है। तो इसमें डाटा परमानेंटली स्टोर हो जाता है। गाइस, अब ये नीचे जो बोर्ड लगा हुआ है इसको मदरबोर्ड बोलते हैं। इसी मदरबोर्ड पे सारे कंपोनेंट्स जो हैं वो अपनी परफॉर्मेंस दिखाते हैं। तो मदरबोर्ड सबसे ज़्यादा ज़रूरी कंपोनेंट है किसी भी laptop या पीसी के हार्डवेयर का। उसके अलावा जो एडिशन में हमें दिखाई देता है वो गाइस हमारे पास हमें ये सामने आ रहा है, ये एक सीडी रोम है। तो ये भी एक नेसेसरी पार्ट है हमारे पास हार्डवेयर का laptop के। तो गाइस आप देख सकते हैं सिंपल ये एक डीवीडी रोम है, बिल्कुल सिंपल सा बना हुआ है, इसमें कोई डिफरेंट किस्म की चीज़ नहीं है। तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। तो ये कुछ कंपोनेंट्स थे जो बहुत ज़रूरी हैं हमारे laptop के। तो गाइस अब हम अपने laptop को स्टार्ट करते हैं। जी तो गाइस मैंने अपने laptop को ऑन कर दिया है। इस टाइम हम देख रहे हैं हर laptop को चलने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम रिक्वायर्ड होता है। हमारे पास जो इस टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम है दैट इज़ विंडो टेन। तो विंडो टेन ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हो रहा है। गाइस ये देखें आप, डेट, डे और टाइम मेंशन है यहाँ पर। हम जहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये देखें मेरा नाम लिखा आ गया। चूँकि मैंने इसको पासवर्ड दिया है तो मैं सबसे पहले अपने laptop को पासवर्ड लगाऊंगा। जी गाइस मैंने अपने laptop को पासवर्ड लगा दिया है और जैसे ही पासवर्ड लगाया है तो ये हमें ले जाएगा मेन स्क्रीन पे, जिसको हम बोलते हैं डेस्कटॉप। गाइस अगर मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहूँ, अगर मैं इस एंड पे अपने laptop के हाथ रखता हूँ तो मुझे कुछ हीट फील हो रही है, जैसा कि मैं ये चीज़ आपको दिखा सकता हूँ। ये देखें, यहाँ पर लगा होता है फ़ैन। इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स की परफॉर्मेंस की वजह से हीट इकट्ठी हो जाती है इस laptop में, जिसको बाहर निकलने के लिए एक रास्ता चाहिए और यहाँ पर फ़ैन लगा होता है जो एग्जॉस्ट का काम करता है। जी गाइस, हम अपने laptop की मेन स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो इसको बोलते हैं एक laptop की डेस्कटॉप। तो डेस्कटॉप मुख्तलिफ डेस्कटॉप आइकॉन्स पर मुश्तमिल होता है। हमारे पास ये मुख्तलिफ डेस्कटॉप आइकॉन्स जो हैं वो बनी हुई हैं। तो गाइस ये था आज का हमारा tutorial. इस tutorial में हमने laptop के कुछ हार्डवेयर कंपोनेंट्स के बारे में सीखा और ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, और हमने डेस्कटॉप जो है उसको देखा कि डेस्कटॉप आइकॉन्स जो हैं वो क्या होती हैं। इससे अगले tutorial में हम laptop के सॉफ्टवेयर के बारे में देखेंगे और उस सॉफ्टवेयर के थ्रू किन किन एप्लीकेशंस को यूज़ किया जा सकता है, इन चीज़ों को हम देखेंगे। तो इस कोर्स में हमारे साथ रहिएगा। गाइस, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो kindly हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मज़ीद आने वाली वीडियोज़ तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।